Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPPSC की Test Series चल रही है, नेक्स्ट टेस्ट लगाते हैं, टेस्ट नंबर 115। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में फोकस करने वाले हैं एंशिएंट हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री के प्रश्नों पर, प्राचीन कालीन भारत और आधुनिक भारत का इतिहास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, मद्रास प्रेसिडेंसी में चिदम्बरम पिल्ले और बिपिन चंद्र पॉल ने इस आंदोलन को सशक्त बनाया और गर्मपंथियों का उद्देश्य इसे व्यापक जनांदोलन में परिवर्तित करने के लिए बहिष्कार आंदोलन को असहयोग एवं शांतिपूर्ण प्रतिरोध तक ले जाना था। बहिष्कार और स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन के संदर्भ में दोनों के दोनों करेक्ट हैं, तो करेक्ट ही बताना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। पढ़ लीजिएगा इनको दो बार। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित लक्षणों में से कौन सा या से चंदू हड़ो से संबंधित नहीं है? यहाँ से किलेबंदी का साक्ष्य नहीं मिलता है। यह एक औद्योगिक केंद्र था जहाँ मणिकारी, कोमा मोहरे बनाना और भार माप के बटखरे बनाने का काम होता था। और सी है, आंसर दिख गया क्या आपको? यहाँ से बकराकार ईंटें प्राप्त हुई हैं। तो बिल्कुल यहाँ से बकराकार ईंटें प्राप्त हुई हैं चंदू हड़ों से। और यह एक औद्योगिक केंद्र था जहाँ से मणिकारी, मोहर बनाने और भार माप ये बटखरे बनाने का काम होता था। यहाँ से किलेबंदी का साक्ष्य जो है नहीं मिलता है। कहाँ से? चंदू हड़ों से। सिंधु घाटी स्थल है ये चंदू हड़ो, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथनों का संबंध चंदू हड़ो से है और असत्य यहाँ पर कोई नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आ जाइए। कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के मध्य अवस्थित तुंगभद्रा दोआब अपनी समृद्धि व आर्थिक संपदाओं के कारण इतिहास में साम्राज्यों के मध्य रक्त रंजित संघर्षों का क्रीड़ा स्थल रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इन संघर्षों में शामिल रहे? कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के मध्य अवस्थित तुंगभद्रा दोआब में विजयनगर और बहमनी साम्राज्य तो था ही, पहले विजयनगर, उसके ऊपर नींव पड़ी बहमनी साम्राज्य की। चोल एवं पश्चिमी चालुक्य, यादव एवं होयसल, पश्चिमी चालुक्य एवं पांडे नहीं थे, पांडे नहीं थे, पांडे की वजह से एलिमिनेट हो जाएगा। पश्चिमी चालुक्य, पश्चिमी चालुक्य है, चोल है, होयसल है, यादव है, बहमनी है, विजयनगर है। एक तीन चार, एक तीन चार, वन थ्री फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, तुंगभद्रा दोआब हमेशा अपनी समृद्धि के कारण विभिन्न साम्राज्यों के मध्य संघर्ष का क्षेत्र बना रहा। इन राज्यों में शामिल थे विजयनगर साम्राज्य, बहमनी साम्राज्य, पश्चिमी चालुक्य और चोल, और यादव एवं होयसल, पांडे नहीं थे।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। बीसवीं सदी के प्रारंभ में उदित हुई क्रांतिकारी आतंकवाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। ध्यान से सुनिएगा, क्रांतिकारी आतंकवाद। देखिए, इसके उदय के लिए सरकार की दमनात्मक नीतियों के साथ साथ गर्मपंथी राजनीति की असफलता भी जिम्मेदार थी। हिंसात्मक तरीका अपनाना ही क्रांतिकारिता है, हिंसात्मक तरीका अपनाना ही क्रांतिकारिता है जैसी अवधारणा को गर्मपंथियों ने या फिर गरम दलियों ने प्रोत्साहित किया, परंतु स्वयं को इससे अलग रखा। देखिए, कांग्रेस का विभाजन दो गुटों में बट गया था, आपको पता ही होगा, नरम दल और गरम दल। लेकिन गरम दली ऐसा नहीं सोचते थे, गरम दली ऐसा नहीं सोचते थे कि हिंसात्मक तरीका ही अपनाना क्रांतिकारिता है। ऐसा सारे गरम दली नहीं सोचते थे, इसलिए गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। कुछ लोग सोचते थे ऐसे, जैसे कि अरविंद घोष हो गए, भगत सिंह हो गए, राजगुरु सुखदेव। मतलब भीषण जवाब एक तरह से देना, जिसको ये नाम ले लिया गया बुक में, लेकिन इसका विरोध भी हुआ कई एग्जाम में। तो पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला गलत हो जाएगा, क्योंकि गरम दली ऐसा नहीं सोचते थे कि केवल हिंसात्मक तरीका अपनाना ही क्रांतिकारिता है। ऐसे क्रांतिकारी आतंकवाद की अवधारणा वाले कुछ लोग सोचते थे, कुछ क्रांतिकारी लोग सोचते थे। तो पहला वाला गलत है, दूसरा वाला, हाँ, पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल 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 एक हो जाएगा, तो वन ओनली हो जाएगा इसका। ये दो दो बार छप गया क्या? चलिए एक को हटा दीजिए, केवल एक हो जाएगा इसका। तो देखिए, गर्मपंथियों ने क्रांतिकारी युवकों के साहस और बलिदान की तारीफ की, परंतु स्वयं को उनसे दूर रखा। अरविंद घोष ने हिंसात्मक तरीका अपनाना ही क्रांतिकारिता है जैसी अवधारणा को प्रोत्साहित किया था। सारे गर्म दली ऐसा नहीं सोचते थे, इसलिए दूसरा वाला असत्य हो जाएगा कथन। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फाइव पर। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के सामाजिक सुधार आंदोलन से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में पारित हुआ। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम अठारह सौ उनतीस में पारित किया गया। उन्नीसवीं और बीसवीं सदी की बात हो रही है। पहला वाला करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, क्योंकि बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 1929 में आया था, उन्नीस सौ उनतीस, ना कि अठारह सौ उनतीस। तो इसका आंसर केवल एक हो जाएगा। तो देखिए, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम आया अठारह सौ छप्पन में, कौन लेकर आए? ईश्वर चंद विद्यासागर। और उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम पारित हुआ। इस अधिनियम के अनुसार कोई भी पुरुष और महिला क्रमशः पुरुष होना चाहिए अठारह वर्ष का और महिला सोलह वर्ष से पहले विवाह नहीं कर सकती थी।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक की लेखिका ताराबाई शिंदे हैं और गिफ्ट टू मोनोथेइस्ट्स पुस्तक के लेखक दयानंद सरस्वती हैं। Gift to gift to monotheists monotheists पुस्तक के लेखक दयानंद सरस्वती नहीं है, लेकिन स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तिका ताराबाई शिंदे ने लिखी है। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक। तो दूसरे का लेखक कौन है? राजा राम मोहन राय। तो देखिए gift to gift to monotheists के लेखक हैं राजा राम मोहन राय और दयानंद सरस्वती ने तो सभी को पता होगा सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक की रचना की है। बहुत पूछते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1912 में दिल्ली से कलकत्ता स्थानांतरित हुई थी राजधानी, क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? ब्रिटिश भारत। दो वास्तुकारों एडवर्ड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर को नई दिल्ली और यहाँ की इमारतों को डिज़ाइन करने के लिए बुलाया गया था। देखिए दूसरा वाला करेक्ट है, ये नाम सुने होंगे आपने, एडवर्ड लुटियंस, हर्बर्ट बेकर को नई दिल्ली और यहाँ की इमारतों को डिज़ाइन करने के लिए बुलाया गया था। पहला वाला गलत है, एक पॉइंट से गलत है हल्का सा। 1912 में स्थानांतरित हुई थी, 1911 में स्थानांतरित हुई थी, 12 में नहीं, तो केवल दो है इसका आंसर। तो देखिए 1911 में दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी थी, ना कि 1912 में, 1911 में, 1912 में दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी थी कलकत्ता से, 11 में। क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाइए। आरंभिक वर्षों में महात्मा गांधी पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव पड़ा था? प्रणामी पंथ और थियोसोफिस्टस और उपरोक्त दोनों या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। किसका पड़ा था? थियोसोफिस्टस या फिर प्रणामी पंथ? देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रणामी पंथ। तो महात्मा गांधी का जन्म प्रणामी विचारधारा को मानने वाले परिवार में हुआ था और वह आरंभ में इसी विचारधारा से प्रेरित थे। प्रणामी संप्रदाय दो धर्मों, हिंदू और मुसलमान, हिंदू और इस्लाम धर्म के संगम का अनुसरण करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। ताम्रपाषाणिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, इस काल में तांबे और किसी किसी अवसर पर निम्न कोटि के कांस्य का उपयोग देखने को मिलता है। इस काल में कृषि की जाती थी और भारत में इस काल की सबसे पुरानी बस्तियाँ मालवा और मध्य भारत में पाई गई हैं। भारत में इस काल की सबसे पुरानी बस्तियाँ मालवा और मध्य भारत में पाई गई हैं। ताम्रपाषाणिक काल से रिलेटेड ये तीनों के तीनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
तो देखिए, तांबा और पत्थर के उपयोग के आधार पर संस्कृतियों को ताम्र पाषाण संस्कृति कहा जाता है। इस काल की सबसे पुरानी बस्तियाँ दक्षिण पूर्वी राजस्थान, कौमा मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग, पश्चिमी महाराष्ट्र और पूर्वी भारत में पाई जाती हैं। मालवा और मध्य भारत की कुछ बस्तियाँ सबसे पुरानी हैं। ताम्रपाषाणिक लोग कताई बुनाई की कला को जानते थे, पशुओं को पालते थे और अनाज की खेती के साथ साथ कपास का भी उत्पादन करते थे ताम्रपाषाणिक लोग। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। असहयोग आंदोलन से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर उन्नीस सौ बीस बाईस। तो देखिए, असहयोग आंदोलन जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा इसको शुरू किया गया था और बाद में खिलाफत कमेटी ने इसे अपना लिया था। दूसरा स्टेटमेंट है, असहयोग कार्यक्रम के तहत सम्मान वापस लौटाना, कोमा कानूनी न्यायालयों का बहिष्कार करना, कोमा विदेशी कपड़ों और सरकार से संबंधित स्कूलों व महाविद्यालयों का बहिष्कार किया गया। बिल्कुल किया गया, दूसरा वाला करेक्ट है लेकिन पहला वाला गलत है, क्योंकि असहयोग आंदोलन जो है वो खिलाफत कमेटी के द्वारा शुरू किया गया था लेकिन बाद में इसको इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अपना लिया था। तो पहला वाला तो जहाँ जहाँ है उसको कर दीजिए एलिमिनेट, वो तो होगा नहीं, दूसरा आंसर हो जाएगा। तो यह आंदोलन देखिए खिलाफत कमेटी द्वारा शुरू किया गया था और 1920 में नागपुर अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा इसको अपना लिया गया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। सिंधु संस्कृति से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ये संस्कृति है। तो पहला स्टेटमेंट है, हड़प्पा से प्राप्त मोहर में एक योगी को ध्यान में मुद्रा में पद्मासन लगाए दिखाया गया है। उसके चारों ओर एक हाथी, एक बाघ, गेंडा और भैंसा है तथा पैरों पर एक हिरण है। बताइए। देखिए, पहला वाला गलत है क्योंकि हड़प्पा से प्राप्त नहीं बल्कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मोहर में एक योगी को ध्यान मुद्रा में पद्मासन लगाए दिखाया गया है। उसके चारों ओर एक हाथी है, एक बाघ है, गेंडा है, भैंसा है और पैरों पर दो हिरण हैं, दो दो हिरण हैं, एक हिरण नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी सत्य नहीं है। तो देखिए, योग की मुद्रा में पद्मासन लगाए मोहर जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त है, ना कि हड़प्पा से प्राप्त। और उसके चारों ओर एक हाथी, एक बाघ, एक गेंडा, एक भैंसा और पैरों पर है दो हिरन। कितने हिरन? दो हिरन। कुछ सोच रहे होंगे विद्यार्थी ये तो कुछ ज़्यादा डीप हो गया, अब हिरन गिरना पड़ेगा क्या? देखिए, एक तरह से वो आकृति है एक, और ये प्रश्न पूछा हुआ है पहले परीक्षा में।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। अगस्त प्रस्ताव से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। आठ अगस्त 1940 को वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो अगस्त प्रस्ताव पारित किया गया उसके द्वारा, और इसमें भारत की आज़ादी प्रस्तावित थी। अगस्त प्रस्ताव में क्या भारत की आज़ादी प्रस्तावित थी? नहीं थी, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला करेक्ट है आठ अगस्त 1940। तो आठ अगस्त 1940 को वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो द्वारा अगस्त प्रस्ताव पेश किया गया था। इसने भारत को स्वतंत्रता प्रदान करने का कोई प्रस्ताव नहीं रखा था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी ब्रिटिश नीतियाँ भारत के बी औद्योगिकरण के लिए उत्तरदायी थी? पहला स्टेटमेंट है, गुमास्ता के माध्यम से ब्रिटिश कंपनी का हस्तक्षेप, देसी राजाओं तथा राजघरानों का पतन, भारतीय व्यापारियों के विरुद्ध भेदभावपूर्ण नीतियाँ। कौन कौन सी हैं इसमें ब्रिटिश नीतियाँ जो भारत के वी औद्योगिकरण के लिए जिम्मेदार हैं? बिल्कुल पहला वाला करेक्ट है, गुमास्ता के माध्यम से ब्रिटिश कंपनी का हस्तक्षेप, देसी राजाओं तथा राजघरानों का पतन हो गया, भारतीय व्यापारियों के विरुद्ध भेदभावपूर्ण नीति। तो इसका आंसर है सारे के सारे करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो उपर्युक्त सभी कारण जो हैं भारत के बी औद्योगिकरण के लिए उत्तरदायी हैं। De industrialisation. Question number fourteen पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट क्या है? सिंधु सभ्यता के लोग मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे और सिंधु सभ्यता की मुख्य फसल गेहूँ और जौ थी। देखिए पढ़ा होगा आपने दूसरा वाला स्टेटमेंट तो कई कई बार पढ़ा होगा। बिल्कुल सिंधु सभ्यता के लोग मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे, पहला वाला भी करेक्ट है, तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number fifteen पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, सिंधु सभ्यता के लोग तलवार से परिचित थे और सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। देखिए पहली बात तो यह है, सिंधु सभ्यता के लोग तलवार से परिचित नहीं थे क्योंकि उनको लोहे का ज्ञान नहीं था। सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। ये दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला वाला इनकरेक्ट है। जहाँ जहाँ उसको एलिमिनेट कर दीजिए, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अब एक थंबनेल पर प्रश्न पूछा, उसका उत्तर क्या होगा? उसका उत्तर कौन सा असत्य है? तो इसी तरह का एक स्टेटमेंट गलत है। वहाँ पर क्या लिखा है? वहाँ लिखा है सिंधु सभ्यता के लोग लाल रंग के डिजाइन किए हुए काली मिट्टी के बर्तन बनाते थे, जबकि गलत है वाला स्टेटमेंट, क्योंकि ये लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे और वो काले रंग से डिजाइन किए हुए होते थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो सिंधु सभ्यता के लोग जो है तलवार से परिचित नहीं थे क्योंकि लोहे का ज्ञान नहीं था, ना घोड़े का ज्ञान था। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, प्राचीन कालीन भारत और आधुनिक भारत का इतिहास। अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा कम से कम एक से दो बार। ये टेस्ट पसंद आता है तो लाइक किया कीजिए और आप सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं Civil Services Study चैनल से।